गुमशुदा घोड़े पर सवार हमारी सरकार। गुमशुदा घोड़े पर सवार हमारी सरकार नागरिकों को तानाशाही से लामबंदी क्यों करती है? और फिर दौलतमंदों की सलामबंदी क्यों करती है हमारी सरकार? गुमशुदा घोड़े पर सवार हमारी सरकार नागरिकों को तानाशाही से लामबंदी क्यों करती है और फिर दौलतमंदों की सलामबंदी क्यों करती है सरकार? क्यों भूल जाती है कि हमारा राष्ट्र एक लोकतंत्र है? क्यों भूल जाती है कि हमारा राष्ट्र एक लोकतंत्र है और यहाँ का नागरिक गुलाम दास नहीं? वो लोकतांत्रिक राष्ट्र भारत महादेश का स्वाभिमानी नागरिक है। सियासत की यह तर्ज बदलिए, सियासत की यह तर्ज बदलिए। यह कथ्य है ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रसिद्ध कथा लेखिका कृष्णा सोबती जी का। कृष्णा सोबती जी का जन्म 18 फरवरी 1925 को गुजरात में, जो आजकल पाकिस्तान में है, वहाँ कृष्णा सोबती जी का जन्म हुआ। भारत पाकिस्तान विभाजन के पश्चात वे दिल्ली आकर के बस गईं। आपके पिता का नाम दीवान पृथ्वीराज सोबती और माता का नाम दुर्गा देवी था। आपकी शिक्षा दीक्षा पहले तो गुजरात पाकिस्तान में हुई, जो प्राथमिक शिक्षा है, और मैट्रिक और उच्चतर माध्यमिक शिक्षा जो है वह फतेह चंद सेकेंडरी स्कूल लाहौर में हुई। इन्होंने मैट्रिकुलेशन और जो उच्चतर माध्यमिक शिक्षा है उन्नीस सौ उनतालीस से उन्नीस सौ इकतालीस तक पूरा किया। बीए ऑनर्स 1944 से सैंतालीस के बीच इन्होंने फतेह चंद कॉलेज लाहौर से किया। फिर अध्ययन के उपरांत आप मॉन्टेसरी स्कूल शिक्षा विभाग राज्य सिरोही में निदेशक पद पर 1948 से उन्नीस सौ उनचास तक रहीं। इसके बाद राजस्थान के राजा महामहिम तेज सिंह सिरोही के यहाँ गार्जियन ट्यूटर के रूप में अब्बू राजस्थान में रहीं उन्नीस सौ उनचास से उन्नीस सौ इक्यावन तक।
इसके बाद army officers children school Delhi में आप प्राचार्य के पद पर उन्नीस सौ इक्यावन से रहीं। सन 1980 से आपने स्वतंत्र लेखन प्रारंभ किया। यद्यपि अध्ययन काल से ही लेखन कार्य करती रही हैं। जिस समय उनकी पढ़ाई चल रही थी उस समय भी उनका सृजनात्मक कार्य प्रारंभ हो गया था। वास्तव में कृष्णा सोबती जी जो हैं वे मूलतः कथाकार हैं, कहानी लेखिका हैं, परंतु उन्होंने उपन्यास, अनेक कथा संग्रह, संस्मरण, विचार संवाद, इस तरह के अनेकानेक ग्रंथ हिंदी संसार को दिए हैं। उपन्यासों में जो प्रमुख उपन्यास है सूरजमुखी अंधेरे के, सन 1972 में प्रकाशित हुआ। इसके बाद जो बहुत प्रसिद्ध पुस्तक है उनकी, यह विश्व प्रसिद्ध ग्रंथ है जिंदगी नामा, यह उन्नीस सौ उन्यासी में प्रकाशित हुआ। और तीसरा ग्रंथ है दिलो दानिश, यह उन्नीस सौ तिरानवे में प्रकाशित हुआ। समय सरगम, यह सन 2000 में प्रकाशित हुआ। इस तरह से और उनके कई उपन्यास हैं। और कथा संग्रहों में डार से बिछुड़ी, ये बहुत प्रसिद्ध हुआ है, सन उन्नीस सौ अंठावन में यह प्रकाशित हुआ। मित्रों मरजानी, यह भी बहुत प्रसिद्ध कथा संकलन है, यह उन्नीस सौ सड़सठ में प्रकाशित हुआ। यारों के यार उन्नीस सौ अड़सठ में प्रकाशित हुआ। और तीन पहाड़ उन्नीस सौ अड़सठ में यह प्रकाशित हुआ। ये लड़की उन्नीस सौ इक्यानवे में प्रकाशित हुआ। इनके अतिरिक्त जैसे लामा है, बादलों के घेरे हैं, इस तरह से 26 कथा संकलन कृष्णा सोबती जी के प्रकाशित हैं। उन्होंने विश्व प्रसिद्ध संस्मरण लिखा है जिसे हम हम हसमत नाम से जानते हैं। विचार संवाद, सोबती एक सोहबत। और इन ग्रंथों के अतिरिक्त कृष्णा सोबती जी ने संपादन कार्य भी किया है। जैसे प्रौढ़ साहित्य पत्रिका का बहुत अच्छे ढंग से कुशलतापूर्वक आपने संपादन किया है। और आपका विवाह डोंगरी के सुप्रसिद्ध साहित्यकार शिवनाथ जी से हुआ था। अब कृष्णा सोबती जी के कृतित्व और व्यक्तित्व को देखते हुए उन्हें अनेकानेक अलंकरणों से अलंकृत किया गया है।
जैसे जिंदगी नामा जो बहुत ही प्रसिद्ध ग्रंथ है, इस पर आपको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। ये साहित्य अकादमी पुरस्कार जो है यह 1980 में मिला और 1981 में शिरोमणि पुरस्कार मिला। उन्नीस सौ छियानवे में साहित्य अकादमी महत्तर सदस्यता सम्मान फेलोशिप इन्हें प्राप्त हुई और 2001 में शलाका सम्मान मिला और 2017 में साहित्य का सर्वोत्कृष्ट पुरस्कार ज्ञानपीठ पुरस्कार इन्हें प्राप्त हुआ। इसके अतिरिक्त अनेकानेक अलंकरणों से कृष्णा सोबती जी अलंकृत की गई। वास्तव में कृष्णा सोबती जी में विलक्षण प्रतिभा थी, अद्भुत प्रतिभा थी। कथा साहित्य जगत में उन्होंने कीर्तिमान स्थापित किया है। 25 जनवरी 2019 को नई दिल्ली में वे सदा सदा के लिए ब्रह्मलीन हो गई। उस समय कृष्णा सोबती जी चौरानवे वर्ष की थी। बच्चों, हिंदी कथा साहित्य में कृष्णा सोबती जी का विशिष्ट स्थान है। उनके संयमित लेखन, साफ सुथरी रचनात्मकता ने अपना एक नित नया पाठक वर्ग तैयार किया है। उन्होंने हिंदी साहित्य को ऐसे यादगार चरित्र दिए हैं जिन्हें अमर कहा जा सकता है। जैसे मित्रों हैं, शाहनी है, हसमत है, मियाँ नसीरुद्दीन है। ये ऐसे पात्र हैं जो विश्व प्रसिद्ध पात्र हैं। लोगों को इन्होंने बहुत प्रभावित किया है। भारत पाकिस्तान पर जिन लेखकों ने हिंदी में कालजयी रचनाएं लिखी हैं उनमें कृष्णा सोबती जी प्रथम कतार की लेखिका मानी जाती हैं। बल्कि कहना यह उचित होगा कि यशपाल के झूठा सच, राही मासूम रजा के आधा गांव और भीष्म साहनी के तमस के साथ साथ कृष्णा सोबती जी का जिंदगी नामा इस प्रसंग में एक विशिष्ट उपलब्धि है। बेलाग कथात्मक अभिव्यक्ति और सौष्ठवपूर्ण रचनात्मकता के लिए कृष्णा सोबती जी जानी जाती हैं। कृष्णा सोबती जी की भाषा शैली बहुत ही सहज, सरल, बोधगम्य, भावानुकूल तथा व्यवहारिक है। उर्दू भाषा एवं मुहावरों के प्रयोग से आपने चार चांद लगा दिए हैं और इसके साथ साथ पात्रानुकूल भाषा का प्रयोग, पात्रों के अनुकूल इन्होंने जो भाषा का प्रयोग किया है वह इनकी रचनाओं में देखते बनता है।
आपने वर्णनात्मक शैली के साथ साथ चित्रात्मक, संवादात्मक एवं कहीं कहीं पर काव्यात्मक शैली का अनुपम प्रयोग किया है। जब हम इनके साहित्य को पढ़ते हैं तो ऐसा लगता है कि हम कविता पढ़ रहे हैं। बच्चों, आपके पाठ्यक्रम में मियाँ नसीरुद्दीन कृष्णा सोबती जी का एक प्रसिद्ध शब्द चित्र है, जो हम हशमत ग्रंथ से लिया गया है। अब सवाल ये उठता है बच्चों कि ये शब्द चित्र क्या है? आपने गद्य की अनेक विधाएँ पढ़ी हैं, निबंध है, नाटक है, प्रहसन है, एकांकी है, उपन्यास है, रेखा चित्र है, रिपोर्ताज है, जीवनी है, आत्मचरित है, आत्मकथा है, गद्य की अनेक विधाएँ हैं। उनमें से एक महत्वपूर्ण विधा है शब्द चित्र, जिसे हम रेखा चित्र भी कहते हैं। ये वास्तव में रेखा चित्र, संस्मरण और शब्द चित्र, ये दोनों गद्य की मिली जुली विधा है। बिल्कुल अत्यंत नूतन विधा है जो आ, मतलब 19वीं शताब्दी के बाद जिसका आगमन हुआ। वस्तुतः शब्द चित्र या रेखा चित्र किसी व्यक्ति के संस्मरण का कलात्मक संगठन है। हिंदी के सुप्रसिद्ध विद्वान डॉक्टर नगेंद्र का मानना है कि संस्मरण किसी प्रसिद्ध व्यक्ति के होते हैं, परंतु रेखा चित्र अर्थात शब्द चित्र में किसी व्यक्ति की प्रभावकारी विशेषताओं का जीता जागता रूप प्रस्तुत किया जाता है। हिंदी के सुप्रसिद्ध मनीषी डॉक्टर भगीरथ मिश्र ने शब्द चित्र के उद्देश्य को स्पष्ट करते हुए कहा है कि रेखा चित्र या शब्द चित्र का प्रमुख उद्देश्य चरित्र को सजीवता से स्पष्ट करके हृदय परिष्कार, धारणा परिवर्तन, उदारता का विकास, लोक हृदय का निर्माण, न्याय के प्रति जागरूकता, चेतना, दुखियों के प्रति करुणा आदि के भाव जागृत करता है। इस प्रकार प्रेम और सहानुभूतिपूर्ण जीवन का आदर्श स्थापित करना और जीवन के वास्तविक रूपों और अनुभवों में रस लेना शब्द चित्र का प्रमुख उद्देश्य है। समग्र रूप से रेखा चित्र यानी शब्द चित्र की विशेषताएँ हैं, यथा जैसे यथा तथ्य वास्तविक चित्रण, इसमें कल्पना का योग बहुत कम होता है। एकात्मकता, एक लक्ष्य, एकात्मकता मतलब एक ही लक्ष्य को अंत तक लेके रचनाकार को चलना होता है। वर्णित पात्र की चारित्रिक विशेषताओं को उभारना, ये बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है इसका।
अपने पात्रों के प्रति लेखक में भावानुकूल संवेदना की अनिवार्य स्थिति, चित्रात्मक, भावात्मक, सांकेतिक एवं संक्षिप्त शैली, ये महत्वपूर्ण विशेषता है शब्द चित्र की। प्रमुख रेखा चित्र शब्द चित्र लेखक जो हैं कृष्णा सोबती जी के अतिरिक्त पंडित पद्म सिंह शर्मा, पंडित बनारसी दास चतुर्वेदी, महिषी महादेवी वर्मा, श्री राम वृक्ष बेनीपुरी आदि ने कीर्तिमान स्थापित किया है संस्मरण लेखन में, रेखा चित्र में, शब्द चित्र में। अब आइए देखते हैं कृष्णा सोबती जी द्वारा लिखित मियाँ नसीरुद्दीन को। इसमें खानदानी नानबाई मियाँ नसीरुद्दीन के व्यक्तित्व, रुचियों और स्वभाव का शब्द चित्र खींचा गया है। मियाँ नसीरुद्दीन अपने मसीहाई अंदाज में रोटी पकाने की कला और उसमें अपने खानदानी महारत को बताते हैं। वे ऐसे इंसान का भी प्रतिनिधित्व करते हैं जो अपने पेशे को कला का दर्जा देते हैं और करके सीखने को असली हुनर मानते हैं। जब तक किया नहीं जाएगा तब तक वह कला नहीं आएगी। अब आइए, सोबती जी जब मियाँ नसीरुद्दीन के यहाँ जाती हैं, उस दृश्य का वर्णन हम लोग देखते हैं। हुआ यह कि एक दोपहरी जामा मस्जिद के आड़े पड़े मटिया महल के गढ़ैया मोहल्ले की ओर ये जो कृष्णा सोबती जी हैं निकल गई। एक निहायत मामूली अंधेरी सी दुकान पर पटापट आटे का ढेर संते देखकर ठिठक गई। सोची सेवइयों की तैयारी होगी, क्योंकि उधर सेवइयां ज़्यादा बनती हैं। पर पूछने पर मालूम हुआ कि खानदानी नानबाई मियाँ नसीरुद्दीन की दुकान पर हम आ गए हैं, वहाँ खड़े हैं। मियाँ मशहूर हैं छप्पन किस्म की रोटियाँ बनाने के लिए। छप्पन तरह की रोटियाँ बनाने में उन्हें महारत हासिल है मियाँ नसीरुद्दीन जी को। अब लेखिका कहती हैं कि हमने जो अंदर झांका तो पाया कि मियाँ चारपाई पर बैठे बीड़ी का मजा ले रहे हैं। बहुत ही सजीव चित्र है ये, इसमें चित्रात्मकता देखिए। मौसमों की मार्ग से पका चेहरा, बिल्कुल तपा तपाया व्यक्तित्व, आंखों में काइयाँ, भोलापन और पेशानी पर मजे हुए कारीगर के तेवर। इसी तरह के कारीगर के तेवर होते हैं, उनकी उनका आभा मंडल होता है। हमें गाहक समझ करके मियाँ ने नज़र उठाई और उसी अंदाज में उन्होंने कहा, फरमाइए क्या चाहिए आपको।
झिझक से कहा, आपसे कुछ एक सवाल पूछने थे, आपके पास वक्त हो तो वो सवाल करूं मैं। मियाँ नसीरुद्दीन ने पंच हजारी अंदाज से सिर हिलाया। बच्चों, ये पंच हजारी जो अंदाज है, ये पाँच हजार मिलिट्री का जो कैप्टन होता है, कप्तान होता है, उस अंदाज में उन्होंने सिर हिलाया। निकाल लेंगे वक्त थोड़ा, पर या ये कहिए आपको पूछना क्या है। फिर घूर कर देखा और मियाँ बहुत ही सोच विचार के बाद उस अंदाज से बोले, फिर घूर कर देखा कृष्णा सोबती जी को और कहा, मियाँ कहीं अखबार नवीस तो नहीं हो? यह तो खोजियों की खुराफात है। हम तो अखबार बनाने वाले और अखबार पढ़ने वाले दोनों को निठल्ला समझते हैं। हाँ भाई, कामकाजी आदमी को इससे क्या काम है। खैर, आपने यहाँ तक आने की तकलीफ उठाई है, पूछिए क्या पूछना चाहती हैं। अब लेखिका कहती हैं, पूछना यह था कि किस्म किस्म की रोटी पकाने का इल्म आपने कहाँ से हासिल किया। मियाँ नसीरुद्दीन ने आंखों के कंचे हम पर फेर दिए, बहुत घूर करके, फिर तरेर कर बोले, क्या मतलब? पूछिए साहब, नान भाई इल्म लेने कहीं और जाएगा? क्या नगीना सास के यहाँ जाना होगा? क्या आईना सास के पास हमें जाना होगा? क्या मीना सास के पास हमें जाना होगा? या रफूगर रंगरेज या तेली तंबोली से सीखने जाएगा? क्या फरमा दिया साहब, यह तो हमारा खानदानी पेशा ठहरा। इल्म की बात पूछिए तो जो कुछ भी सीखा अपने वालिद उस्ताद से ही। ये मतलब उनके यहाँ का, मियाँ नसीरुद्दीन के यहाँ का ये पारिवारिक पुश्तैनी यह कार्य चल रहा है। मतलब यह कि हम घर से न निकलें कि कोई पेशा अख्तियार करेंगे। भाई, ये बाप दादा का हुनर था, वहीं उनसे पाया और वालिद मरहूम के उठ जाने पर यहीं बैठ गए, उन्हीं के ठिये पर, उसी जगह पर।
तब सोबती जी पूछती हैं, आपके वालिद? मियाँ नसीरुद्दीन की आंखें लम्हा भर को किसी भट्ठी में गुम हो गई। सोचने लगे, लगा गहरी सोच में, फिर सिर हिलाया। क्या आंखों के आगे चेहरा जिंदा हो गया। हाँ, हमारे वालिद साहब मशहूर थे मियाँ बरकत शाही नानबाई गैढ़िया वाले के नाम से, और वालिद यानी कि हमारे दादा साहब थे आला नानबाई मियाँ कल्लन, उनका नाम कल्लन था। आपको इन दोनों में से किसी की कोई नसीहत याद है? ऐसा कृष्णा सोबती जी ने पूछा। नसीहत का है कि मियाँ काम करने से आता है, नसीहतों से नहीं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात मियाँ नसीरुद्दीन ने कृष्णा सोबती जी से कही कि कोई भी नसीहत, कोई भी ज्ञान, कोई भी शिक्षा ये काम करने से आती है और जो है नसीहत से नहीं, शिक्षा देने से नहीं, इसे प्रायोगिक रूप से करना होता है। वजह फरमाया है। यह तो बताइए ही बताइए कि आप, हमने भट्टी की ओर इशारा किया उस समय, लेखिका कहती हैं, इस काम पर लगे तो वालिद साहब ने सीख के तौर पर कुछ तो आपसे कहा होगा, कुछ तो बताया होगा आपको। नसीरुद्दीन साहब ने जल्दी जल्दी दो तीन बीड़ी के कस खींचे, फिर गला साफ किया और बड़े अंदाज से बोले, अगर आपको कुछ कहलवाना है तो बताए दिए देते हैं। अब आप जानो, जब बच्चा उस्ताद के यहाँ पढ़ने बैठता है तो उस्ताद कहता है कह अलिफ, तो बच्चा कहता है अलिफ। कह बे, तो बच्चा कहता है बे। कह जीम, तो बच्चा कहता है जीम। बच्चों ये उर्दू की वर्णमाला है। तो समझे साहब, एक तो पढ़ाई ऐसी, दूसरी के बाद मियाँ नसीरुद्दीन चुप हो जाते हैं। तो कृष्णा सोबती जी कहती हैं, क्यों भाई आप दूसरी पढ़ाई की बाबत कुछ कह रहे थे ना? इस बार मियाँ नसीरुद्दीन ने यूं सिर हिलाया कि जैसे सुकरात हों। हाँ, ये एक दूसरी पढ़ाई भी होती है। सुनिए, अगर बच्चे को भेजा मदरसे तो बच्चा न कच्ची में बैठा, न बैठा वह पक्की में, न दूसरी में, और जा बैठा तीसरी में। हम यह पूछते हैं कि उन तीन जमातों का क्या हुआ, क्या हुआ उन तीन किलासों का? क्लास आप समझते होंगे, क्लास को ही किलास कहते हैं उधर।
अपना ख्याल था कि मियाँ नसीरुद्दीन नानबाई अपनी बात का निचोड़ भी निकालेंगे, पर वह हम ही पर प्रश्न दागते रहे। आप ही बताइए, उन दो तीन जमातों का किया हुआ क्या? तो यह बात तो मेरी समझ के तो बाहर है। इस पर शाही नानबाई मियाँ कल्लन के पोते अपने बचे खुचे दांतों से खिलखिला के हंस दिए। मतलब मेरा क्या साफ नहीं था? लो साहिबो, अभी साफ हुआ जाता है। जरा सी देर को मान लीजिए हम बर्तन धोना न सीखते। अब ये वो प्रक्रिया है नानबाई सीखने की कि पहले क्या करना होता है। बहुत ही अच्छे ढंग से यहाँ कृष्णा सोबती जी ने उसका उल्लेख किया है। हम बर्तन धोना न सीखते, हम भट्ठी बनाना न सीखते, हम भट्ठी को आंच देना न सीखते, तो क्या हम सीधे सीधे नानबाई का हुनर सीख जाते? भाई उसके पहले की प्रक्रिया तो हमें सीखनी होगी। मियाँ नसीरुद्दीन हमारी ओर कुछ ऐसे देखे कि उन्हें हमसे जवाब पाना हो। फिर बड़े ही मज़े अंदाज में कहा, कहने का मतलब साहिब यह कि तालीम की तालीम भी बड़ी चीज़ होती है, है ना साहेब? माना आपने? मियाँ नसीरुद्दीन साहब जोश में आ गए। हमने न लगाया होता खोमचा तो क्या आज यहाँ बैठे होते? मियाँ को खोमचे वाले दिनों में भटकते देख हमने बात का रुख मोड़ा। ऐसा सोबती जी का कहना है। आपने खानदानी नानबाई होने का जिक्र किया, क्या यहाँ और भी नानबाई हैं? मियाँ ने घूरा, बहुतेरे, पर खानदानी नहीं। सुनिए, दिमाग में चक्कर काट गई है एक बात। हमारे बुजुर्गों से बादशाह सलामत ने यूं कहा, मियाँ नान बाई कोई नई चीज़ खिला सकते हो? बताओ, हुक्म कीजिए जहाँ पनाह। तो बादशाह सलामत ने फरमाया, कोई ऐसी चीज़ बनाओ जो न आग से पके न पानी से बने। क्या उनसे ऐसी चीज़ बनी? ये सोबती जी ने पूछा। नसीरुद्दीन साहब बड़े गर्व से कहते हैं, क्यों न बनती साहब, बनी। और बादशाह सलामत ने खूब खाई और खूब सराही, उन्होंने खूब प्रशंसा की।
लगा हमारा आना कुछ रंग लाया चाहता है, सोबती जी का कहना है। बेसब्री से पूछा, वह पकवान क्या था, कोई खास चीज रही होगी? अब मियाँ कुछ देर सोच में खोए रहे नसीरुद्दीन साहब। सोचा पकवान पर रोशनी डालने को है कि नसीरुद्दीन साहब बड़ी रुखाई से बोले, यह हम न बतावेंगे, बस आप इतना समझ लीजिए कि एक कहावत है न कि खानदानी नानबाई कुएं में भी रोटी पका सकता है। कहावत जब भी गढ़ी गई हो हमारे बुजुर्गों के कर्तव्य पर भी पूरी उतरती है। यह जो है एक कहावत है। मज़ा लेने के लिए मैंने टोका, कहावत यह सच्ची भी है कि? मियाँ ने तरेरा अपनी आंखें और बोले, और क्या झूठी है? आप ही बताइए, रोटी पकाने में झूठ का क्या काम? अरे झूठ से रोटी पकेगी क्या? पकती देखी है कभी? रोटी जनाब पकती है आँच से, समझे? सिर हिलाना पड़ा, ठीक फरमाते हैं आप। अब कृष्णा सोबती जी फिर एक सवाल करती हैं, मियाँ एक बात और आपको बताने की जहमत उठानी पड़ेगी। मियाँ ने एक और बीड़ी सुलगा ली और कुछ फुर्ती पा गए। पूछिए, अरे पूछिए, अरे बात ही तो पूछिएगा, जान तो ना ले लेवेंगी। उसमें भी अब क्या देर, सत्तर के हो चुके। फिर जैसे अपने से ही कहते हों, वालिद मरहूम तो कूच किए अस्सी पर, क्या मालूम हमें इतनी मोहनत मिले न मिले। नसीरुद्दीन साहब सत्तर वर्ष के हो चुके हैं और उनके महरूम जो हैं अस्सी पर इस दुनिया को छोड़े, वही वो चिंतन कर रहे हैं। इस मजमून पर हमसे कुछ कहते न बनाया तो कहा, अभी यही जानना था कि आपके बुजुर्गों ने शाही बावर्ची खाने में तो काम किया ही होगा। मियाँ ने बेरुखी से टोका, वह बात तो पहले ही हो चुकी ना। तो सोबती जी कहती हैं, हो तो चुकी साहब, पर जानना यह था कि दिल्ली के किस बादशाह के यहाँ आपके बुजुर्ग काम किया करते थे।
मियाँ नसीरुद्दीन साहब जो हैं, कहते हैं, अजी साहब, क्यों बाल की खाल निकालने पर तुले हैं? कह दिया ना कि बादशाह के यहाँ काम करते थे, सो क्या काफ़ी नहीं है? हम किसी हानि हँसी में हंसे, है तो काफ़ी, पर जना नाम लेते तो उसे वक्त से मिला लेते। वक्त से मिला लेते? खूब। पर किसे मिलाते जनाब? आप वक्त से? मियाँ हंसे, जैसे हमारी खिल्ली उड़ा रहे हो। वक्त से वक्त को किसी ने न मिलाया है आज तक। वक्त से वक्त को किसी ने न मिलाया है आज तक। खैर, पूछिए, किसका नाम जानना चाहते हैं? दिल्ली के बादशाह का ही ना। उनका नाम कौन नहीं जानता? जहाँ पनाह बादशाह सलामत ही ना। कौन से? वो बहादुर शाह ज़फ़र की। मियाँ ने खींच कर कहा, फिर अलट पलट के वही बात। लिख लीजिए, बस यही नाम। आपको कौन बादशाह के नाम चिट्ठी रुक्का भेजना है कि डाक खाने वालों के लिए सही नाम पता ही ज़रूरी है। इसमें मियाँ बौखला जाते हैं। हमें बिटर बिटर अपनी तरफ़ देखते पाया तो सिर हिला अपने कारीगर से बोले, अरे वो बब्बन मियाँ, भट्ठी सुलगा दो तो काम से निपटें। तो हमने पूछा, ये बब्बन मियाँ कौन है साहब? मियाँ ने रुखाई फिर जैसे फांक ही काट दी। अपने कारीगर और कौन होंगे? मन में आया पूछ लें, आपके बेटे बेटियाँ हैं? पर मियाँ नसीरुद्दीन के चेहरे पर किसी दबे हुए अंधड़ के आसार देख यह मजमून न छेड़ने का फैसला किया। इतना ही कहा, ये कारीगर लोग आपकी शागिर्दी करते होंगे। खाली शागिर्दी ही नहीं साहब, गिन के मजूरी देता हूँ। दो रुपए मन आटे की मजूरी, चार रुपए मन मैदे की मजूरी। हाँ, ज़्यादातर भट्टी पर कौन सी रोटियाँ पका करती हैं? मियाँ को अब तक इस मजमून में कोई दिलचस्पी बाकी नहीं रही थी। फिर भी हमसे छुटकारा पाने के लिए बोले, अरे बाकर खानी, शीरमाल, ताफतान, बेसनी, खमीरी, रूमाली, गाव, दीदा, गाजेवान, तुनकी, ये सब रोटियों के नाम हैं। फिर तेवर चढ़ा, हमें घूर कर कहा, तुनकी पापड़ से ज़्यादा महीन होती है, महीन। हाँ, किसी दिन खिलाएँगे आपको।
एकाएक मियाँ की आँखों के आगे कुछ कौंध गया। एक लंबी सांस भरी और किसी गुमशुदा याद को ताज़ा करते हुए कहा, उतर गए वे जमाने। जैसे लोग पुराने ज़माने की याद करते हैं, वे ज़माने गुजर गए और गए वे कद्रदान जो पकाने खाने की कद्र करना जानते थे। मियाँ अब क्या रखा है, निकाली तंदूर से, निगली और हजम कर गए। इस तरह से यह शब्द चित्र तृष्णा सोबती जी ने मियाँ नसीरुद्दीन के माध्यम से व्यक्त किया है। आपने इस शब्द चित्र में देखा कि लेखिका ने मियाँ नसीरुद्दीन को नान बाइयों का मसीहा कहा है। ऐसा क्यों? नान बाई नसीरुद्दीन का यह पेशा खानदानी है। इस हुनर को उन्होंने अपने दादा मियाँ कल्लन और वालिद मियाँ बरकत, जो शाही नानबाई गढ़ैया वाले के नाम से मशहूर थे, उनसे सीखा है। उनके दादा के लिए कहावत मशहूर थी कि वे कुएँ में भी रोटी पका सकते हैं। नान बाई अपने जो मियाँ नसीरुद्दीन हैं, वे छप्पन प्रकार की रोटियाँ बना सकते हैं। इन्हीं खूबियों के कारण मियाँ नसीरुद्दीन को नान बाइयों का मसीहा कहा गया है। अब इसमें बच्चों, आपने समूचा शब्द चित्र देख लिया, पढ़ लिया। आप यह बताइए कि नसीरुद्दीन साहब की कौन सी बात आपको अच्छी लगी? वास्तव में मियाँ नसीरुद्दीन साहब का पंच हजारी अंदाज, और पंच हजारी अंदाज के बारे में मैं आपको बता ही चुका हूँ कि पाँच हज़ार सैनिकों का जो मालिक होता है, कैप्टन होता है, उस तरह के रुतबा वाले थे मियाँ नसीरुद्दीन साहब। तो मियाँ नसीरुद्दीन का पंच हजारी अंदाज से सिर हिलाकर लेखिका के प्रश्नों का उत्तर देना और थोड़े समय में सारी बात कह जाना, एक तो यह सबसे बड़ी खूबी है। मियाँ नसीरुद्दीन साहब का अखबार बनाने और पढ़ने वाले को निठल्ला कहना कि जब कोई काम नहीं होता तो ये अखबार बनाते हैं, छापते हैं और पढ़ने वाले भी निठल्ले होते हैं। लेखिका को नानबाई का प्रशिक्षण माने पाने का, प्राप्त करने का जो ढंग है, बड़े क्रम से उन्होंने बताया।
अपने पिता और दादा के नानबाई के रूप में प्रसिद्ध होने का वर्णन करते हुए वे भाव विभोर हो जाते हैं। गुरु और शिष्य के उदाहरण के द्वारा शिक्षा, प्रशिक्षण आदि के महत्व को बताते हैं। यह तो आपके लिए भी बड़े अनुभव की बात है कि आप जब विज्ञान विषय का सिद्धांत पढ़ते हैं, सैद्धांतिक बातें पढ़ते हैं, तो आपको प्रैक्टिकल करना होता है, प्रयोग करना होता है। बिना प्रयोग के कोई बात सीखी नहीं जा सकती। बस वही बात शिक्षा, प्रशिक्षण, इसके महत्व को उन्होंने बताया है। अपने बुजुर्गों की प्रशंसा में बादशाह से संबंधित कल्पित कथा सुनाना, ऐसा आपको नहीं लगता कि नसीरुद्दीन साहब जो है कल्पना लोक में उड़ रहे हैं और कहावत का प्रयोग उन्होंने कर दिया। अरे क्या साहब, हमारे जो पुरखे थे वो बड़े-बड़े बादशाहों ने उनकी तारीफ की है, उनको नानबाई बना के खिलाया करते थे, उनको रोटियां बना के खिलाया करते थे। अच्छा, अब सवाल ये उठता है कि आपने इसको बीच में समझा है, वे छप्पन प्रकार की रोटियां हैं कौन सी, बहुत मायने रखती हैं। मियाँ नसीरुद्दीन के अनुसार वे छप्पन प्रकार की रोटियां हैं, जिसमें शीरमाल है, ताफ्तान है, बेसनी है, खमीरी है, रूमाली, गाँव, दीदा, गाजेबान, तुनकी आदि रोटियां हैं। अच्छा, आजकल अब इस पाठ को लिखने का जो उद्देश्य है लेखिका का, उसको देखिए कि आज जो नानबाइयों के प्रति समाज की सोच कैसी है। उन्होंने शब्द चित्र दिया मियाँ नसीरुद्दीन साहब का, एक रेखा चित्र हमारे सामने आया, लेकिन आज की स्थिति क्या है उनकी, तो मियाँ नसीरुद्दीन नानबाई के कार्य को एक कला स्वरूप मानते हैं और बड़े गर्व के साथ इस बात को कहते हैं। पहले इस कार्य और करने वालों के प्रति समाज में एक सम्मान की सोच थी लोगों की, लोगों में का माने एक सम्मान झलकता था, ऐसा मियाँ नसीरुद्दीन का मानना है। परंतु वर्तमान में इसके कद्रदान लगभग नहीं के बराबर है। लोग काम निकल जाने तक आ, ये सारी चीज़ें, कला की बारीकियां जानना चाहते हैं और इसके बाद सब मौन हो जाते हैं, ऐसा मियाँ नसीरुद्दीन साहब का कहना है। अब क्या रखा है इन बातों में, आजकल रोटियां तंदूर से निकालते हैं लोग और निगले और निगलने के बाद हजम कर जाते हैं। तो आपने देखा इस रेखा चित्र के माध्यम से, संस्मरण के माध्यम से, शब्द चित्र के माध्यम से मियाँ नसीरुद्दीन को एक प्रमुख पात्र के रूप में लेकर के कृष्णा सोबती जी ने एक ऐसा शब्द चित्र खींचा है जो हिंदी साहित्य में अन्यत्र आपको देखने को नहीं मिलेगा।